Hello and uh, welcome again to Pathfinder. Uh, my name is Rahul Bhardwaj and I welcome you all in this economy series. Uh, ये जो हमारी Indian Economy की सीरीज चल रही है उसका फोर्थ लेक्चर रहेगा और आज से हम एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। This is inflation. Inflation महंगाई कह लीजिए, मुद्रास्फीति कह लीजिए, तो इसे हम पढ़ेंगे। इन्फ्लेशन, uh, इससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट क्या हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पे देखेंगे। और आज का जो लेक्चर है इसमें हम देखेंगे कि इन्फ्लेशन के टाइप्स क्या होते हैं, इन्फ्लेशन के रीज़न क्या होते हैं, किस वजह से इन्फ्लेशन होता है, ये सारी चीज़ें। और फिर इसी के अंदर जो नेक्स्ट लेक्चर रहेगा वहाँ पे हम देखेंगे इन्फ्लेशन को कंट्रोल कैसे किया जाता है, गवर्नमेंट क्या करती है, आरबीआई का क्या रोल है। फाइन। इन्फ्लेशन के Causes की हम यहाँ पे बात करेंगे और एक इम्पैक्ट भी देखेंगे, इन्फ्लेशन का क्या इम्पैक्ट होता है, अलग-अलग जो आपके एंटिटीज़ हैं, अलग-अलग जो प्लेयर्स हैं इंडिविजुअल के पॉइंट ऑफ व्यू से, uh, ये सारा वहाँ पे इम्पैक्ट में हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा फिर कुछ इंडाइसेस भी डिस्कस करेंगे ना, इन्फ्लेशन रिलेटेड कुछ इंडाइसेस डिस्कस करेंगे, जैसे कि होलसेल प्राइस इंडेक्स WPI हो गया, you have CPI is there, consumer price index है, ओके। uh, इसी से रिलेटेड जो भी आपके इंडिकेटर्स हैं उन सबको डिस्कस किया जाएगा। और उसके बाद इन्फ्लेशन रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट हैं, जैसे काफ़ी सारी टर्म्स होती हैं जो कंफ्यूजिंग होती हैं, फाइन। जैसे इन्फ्लेशन है तो डिफ्लेशन क्या होता है, डिसइन्फ्लेशन क्या होता है, स्क्यूफ्लेशन क्या होता है, कोर इन्फ्लेशन क्या होता है, इस तरह से बहुत सारी टर्म्स आपकी रिलेटेड हैं, उन टर्म्स को हम डिस्कस करेंगे। तो ये पूरा ओवरऑल एक चैप्टर का ओवरव्यू आपको मैंने दिया है इन्फ्लेशन के चैप्टर का। आज जो चैप्टर है इसमें हम इन्फ्लेशन को जानेंगे, इसके टाइप्स को जानेंगे, इन्फ्लेशन के Causes को जानेंगे। आगे बढ़ते हैं। Make sure that you are following me on this Telegram channel, okay, to get access of all the PDF and other important updates. एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आपके लिए है कि जो Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन है, स्पेशली कॉम्बो सब्सक्रिप्शन, कॉम्बो मतलब जिसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों की प्रिपरेशन इंक्लूड है, तो इस पर आपको ये डिस्काउंट ऑफर किए जा रहे हैं, जिसमें एक साल का जो फीस है कॉम्बो सब्सक्रिप्शन का, मतलब आपकी पूरी प्रिपरेशन का, दिस इज़ 55,000। लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस डिस्काउंट को आप अवेल कर सकते हैं 30 नवंबर तक, ठीक है। मूव करेंगे इन्फ्लेशन। पहले इन्फ्लेशन को जानते हैं, इन्फ्लेशन का मतलब क्या होता है। इन्फ्लेशन का सिंपल से आ, बिल्कुल अगर हम शब्दों में कहें, इन्फ्लेशन का मतलब है कि चीज़ों की प्राइस बढ़ रही है ना, महंगाई बढ़ रही है। तो ये प्राइस जो बढ़ रहा है आपका, अगर हम कहें कि केवल कुछ चीज़ों की ही प्राइस बढ़ रही है, फाइन, तो उसे हम इन्फ्लेशन वर्ड उसके लिए यूज़ नहीं करते। इन्फ्लेशन वर्ड का यूज़ किया जाता है, इन्फ्लेशन वर्ड का यूज़ आपका किया जाएगा जब यस, परसिस्टेंट राइज हमें देखने को मिलेगा एक जनरल लेवल ऑफ प्राइस के अंदर। जनरल लेवल ऑफ प्राइस के अंदर हमें जो कंटिन्यूअस राइज है देखने को मिल रहा है। इस कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखें कि केवल और केवल फूड आइटम्स की, स्पेशली कुछ फूड आइटम्स की प्राइसेस बढ़ रही हैं, फाइन, तो क्या उसे हम इन्फ्लेशन मान लेंगे? या फिर जैसे हमने देखा कोरोना के टाइम पे जो मेडिसिन्स हैं, है ना, मेडिकल सप्लाईज हैं, इनकी कुछ पर्टिकुलर उनकी प्राइसेस एकदम से बढ़ गई। या फिर हम बात करें यू हैव दैट मास्क हो गए, सैनिटाइजर्स हो गए, इनकी प्राइस बढ़ रही थी, तो क्या उसे इन्फ्लेशन काउंट किया जाएगा? तो वो इन्फ्लेशन में नहीं आएगा, क्योंकि जो जनरल लेवल है प्राइस का, जिसमें जो भी काफ़ी सारे गुड्स और सर्विसेज को इंक्लूड किया जाता है, वो वहाँ पे नहीं बढ़ रहा है। वहाँ पे क्या हो रहा है, जैसे ये मास्क सैनिटाइजर वाला जो केस है, उसमें एक ग्रुप ऑफ कमोडिटी है जिसकी प्राइस बढ़ रही है, तो उसके लिए हम अलग वर्ड यूज़ करते हैं। उसके लिए वर्ड यूज़ किया जाता है skewflation. Skewflation, so this is a different concept here. आगे जब हम इससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट समझेंगे, जब इससे रिलेटेड टर्म्स पढ़ेंगे, तो ये सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो अभी ये आ, मैंने इसलिए आइडिया दिया है आपको कि इन्फ्लेशन कब कहा जाएगा, जो जनरल लेवल ऑफ प्राइसेस है वो बढ़ रहा है, है ना। और इन्फ्लेशन को मेजर करने के लिए हम अलग अलग इंडिकेटर्स का यूज़ करते हैं। You have consumer price index हो गया, होलसेल प्राइस इंडेक्स हो गए, ये सब चीज़ें आपकी यूज़ की जाती हैं। इन्फ्लेशन के टाइप की अगर हम बात करें, टाइप्स ऑफ इन्फ्लेशन को अगर यहाँ पे देखें तो इन्फ्लेशन को मतलब क्लासीफाई करने के कुछ तरीके हैं, जिसमें एक तरीका तो ये हो गया कि जो जनरल प्राइस लेवल का इंक्रीज हो रहा है, मतलब प्रतिशत कितने परसेंट का इंक्रीज हमें देखने को मिल रहा है, उस बेसिस पे हमने यहाँ पे क्लासीफाई कर दिया। तो इसके अंदर क्लासिफिकेशन में क्या होगा, इन्फ्लेशन का जो इंक्रीज है, जो जनरल प्राइस इंक्रीज है on the basis of percentage, उस पर हमने क्लासिफिकेशन लिया है। तो पहला हो गया आपका क्रीपिंग इन्फ्लेशन, फर्स्ट हो गया आपका क्रीपिंग इन्फ्लेशन। क्रीपिंग जैसा वर्ड से पता चल रहा है ये इन्फ्लेशन बहुत ही धीरे होगा, है ना, कॉज ऑफ कंसर्न नहीं रहेगा, इसकी वजह से कोई ऐसा बहुत प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, तो इसे हम कहते हैं क्रीपिंग इन्फ्लेशन। और इसमें जो जनरल जो आपका प्राइस इंक्रीज होता है that is one to three percent per year. Creeping inflation definitely manageable है, एक से तीन परसेंट का है तो कोई ज़्यादा कंसर्न वाला इशू नहीं है, ईजिली मैनेजेबल हो जाता है आपका। Economy के लिए भी अच्छा होता है, Economy के लिए भी अच्छा होता है। तो आपको सुन के थोड़ा अजीब लगेगा कि सर इन्फ्लेशन जो है, इन्फ्लेशन मतलब महंगाई हो गई, इन्फ्लेशन अच्छा कैसे है, how the inflation can be good for the economy, ये सुन के थोड़ा सा अजीब लग सकता है। इसे समझने का प्रयास कीजिए। इन्फ्लेशन Economy के लिए अच्छा है अगर वो एक मैनेजेबल लिमिट में रहे। आपने सुना होगा आरबीआई का जो इन्फ्लेशन का टारगेट है वो आपका है four plus minus two, four plus minus two percent पे चल रहा है। मतलब आरबीआई ये मान के चलता है कि इन्फ्लेशन दो प्रतिशत से छः प्रतिशत के ब्रैकेट में रहना चाहिए। छः प्रतिशत से ऊपर जाएगा तो भी दिक्कत है, दो प्रतिशत से नीचे भी नहीं आना चाहिए। इन्फ्लेशन आरबीआई जिस इंडिकेटर को यूज़ करता है इन्फ्लेशन को मीज़र करने के लिए, वो है आपका consumer price index combined urban plus rural, CPIC। ये सीपीआईसी क्या होता है ये डिटेल में हम डिस्कस करेंगे आगे, अभी आपको एक आइडिया मैंने दे दिया है। तो ये दो प्रतिशत मिनिमम इन्फ्लेशन रख रहा है, मतलब इन्फ्लेशन कुछ होना चाहिए, वो इकोनॉमी के लिए अच्छी बात है। कैसे अच्छी बात है इसे समझते हैं। देखिए इन्फ्लेशन का होने का क्या मतलब है, आपकी जो चीज़ें हैं उनकी प्राइस बढ़ रही है, प्राइस इंक्रीज हो रही है। तो प्राइस जब चीज़ों की इंक्रीज होती है तो जो प्रोड्यूसर है, जो प्रोड्यूसर है या जो ट्रेडर्स हैं उनके लिए इंसेंटिव होता है ना, उनके प्रॉफिट वहाँ पे रहते हैं, उनके लिए इंसेंटिव होता है, वो चीज़ों को प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। तो इकोनॉमिक ग्रोथ को एक पॉजिटिव पुश मिलता है वहाँ से, इकोनॉमिक ग्रोथ को पॉजिटिव पुश मिलता है। Traders make the reasonable profit, it encourages them to invest, it encourages them to invest as well. तो इस वजह से एक मैनेजेबल जो लेवल होता है इन्फ्लेशन का वो अच्छा माना जाता है। तो creeping inflation, there is no cause of concern definitely. इसी तरह से अगर हम जो आपका परसेंटेज इंक्रीज है प्राइस का उस बेसिस पे आगे जाएं तो आपको मिलता है वॉकिंग इन्फ्लेशन, जो one two three to ten percent के ब्रैकेट में है। दस प्रतिशत से ऊपर अगर चली जाती है तो उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं गैलोपिंग इन्फ्लेशन, जिसे होपिंग या रनिंग इन्फ्लेशन भी कई जगह पे मेंशन किया जाता है। तो इन्फ्लेशन की रेट क्या होगी, दस प्रतिशत से ऊपर होगी लेकिन पचास परसेंट से कम होगी। पचास परसेंट से ऊपर जब इन्फ्लेशन रेट चला जाएगा तो ये एक बहुत ही कंसर्न वाला सिचुएशन है और इसे हम कहेंगे हाइपर इन्फ्लेशन। हाइपर इन्फ्लेशन इस कंडीशन में क्या होगा, जो आपकी करेंसी है उसकी परचेजिंग पावर बिल्कुल इरोड हो चुकी है। अगर आपको एक ब्रेड का पैकेट भी खरीदने जाना है तो आपको काफ़ी सारी करेंसी लेके जानी पड़ेगी। कोई बड़ी चीज़ खरीदने जा रहे हो तो आपको पूरी कार के अंदर पैसा भर के ले जाना पड़ेगा। फाइन। सो एक्चुअली जो करेंसी है उसकी जो परचेजिंग पावर है बहुत बुरी तरह से इरोड हो गई है in this kind of situation, hyper inflation. Hyper inflation का क्या हमें प्रैक्टिकल में कोई एग्जाम्पल मिलता है? बिल्कुल आपको मिलेंगे। लेटेस्ट एग्जाम्पल वेनेजुएला का है दो हज़ार अठारह के अंदर, और जिम्बाब्वे का भी यहाँ पे एग्जाम्पल है। जिम्बाब्वे का ये एग्जाम्पल इस चार्ट में आप देख सकते हो। यहाँ पे आप देखेंगे कि दो हज़ार चार के बाद में जो इन्फ्लेशन की रेट है एकदम से आपका पीक करना स्टार्ट होता है। Daily inflation rate of ninety eight percent, ठीक है। You can imagine अगर इतना प्रतिशत चला जाएगा तो क्या होगा, क्योंकि इंडिया के अंदर अगर हम इन्फ्लेशन की बात करें जो सी पी आई सी को यहाँ पे टारगेट किया जाता है तो वो हम देखते हैं छः प्रतिशत के ऊपर भी आ जाता है तो बड़ी दिक्कत हो जाती है, है ना। और यहाँ पे क्या सिचुएशन होगी you can imagine. तो ये कंडीशन पूरी की पूरी इकोनॉमी के लिए कंसर्न करने वाली है, इकोनॉमी की स्टेबिलिटी को कॉम्प्रोमाइज़ कर सकती है। डेफिनेटली लोगों के जो इंटरेस्ट है उनकी जो सेविंग्स हैं उसको भी बुरी तरह से इम्पैक्ट करेगी, क्योंकि पर्टिकुलर जिस इकोनॉमी में इतनी ज़्यादा इन्फ्लेशन है वहाँ पे उस करेंसी में आप सेविंग कर ही नहीं सकते हैं, है ना। अगर उसी करेंसी में आप सेव कर रहे हो तो वो आपके लिए, अ, मतलब नुकसान वाली बात हो जाएगी। So this kind of situation can also happen. तो ये हो गया इन्फ्लेशन के type on the rate of general price increase. अब इन्फ्लेशन को और ज़्यादा हम कैटेगराइज अगर करें तो एक और तरीका होता है on the basis of the reasons कि इन्फ्लेशन होता क्यों है, ये जो इन्फ्लेशन है, महंगाई है, ये हो क्यों रही है बेसिकली। तो बहुत ही सिंपल सा इसके अंदर लॉजिक है, कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है। इन्फ्लेशन मतलब महंगाई जब चीज़ों की क्यों होती है, आप नॉर्मल अगर मार्केट में जाते हैं, फाइन, सब्जी मंडी में कभी गए इस तरह से, तो आपने देखा कि, अ, कई बार क्या होता है, फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, उनकी डिमांड बढ़ जाती है, फेस्टिव सीज़न होता है, है ना, तो आप जाते हो, आप एकदम से देखते हो कि अभी तो इतना सस्ता था, अभी अस्सी रुपये किलो, सौ रुपये किलो कैसे पहुंच गया, तो वो कहते हैं अभी डिमांड बढ़ी हुई है, सप्लाई इतनी नहीं है, फाइन। तो पहला क्या रीज़न होगा, पहला रीज़न होगा demand pull inflation. Demand pull inflation के अंदर क्या होता है, यहाँ पे आपकी डिमांड बढ़ गई है, है ना, चीज़ों की डिमांड बढ़ गई है। डिमांड क्यों बढ़ गई है, क्योंकि लोगों के हाथ में ज़्यादा पैसा है, है ना, मार्केट के अंदर मनी सप्लाई ज़्यादा है, तो पैसा तो इंक्रीज हो गया है, लेकिन उसी, उसी कंपैरिजन में आपके जो गुड्स एंड सर्विसेज हैं, गुड्स एंड सर्विसेज है, इनकी सप्लाई उस, इनकी जो सप्लाई है, फाइन, इनकी जो आपकी सप्लाई है, गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड तो इंक्रीज हुई है, लेकिन इनकी जो सप्लाई है उसी प्रपोर्शन के अंदर नहीं बढ़ पाई है। तो इसलिए क्या होगा, आपका पैसा ज़्यादा है और जो पर्टिकुलर गुड्स एंड सर्विसेज हैं वो उतना ही है, तो मनी आपका ज़्यादा मनी हो गया, okay, too much money is there, okay, chasing few goods. तो इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर डेफिनेटली आपकी क्या हो जाएगी, चीज़ों की प्राइस बढ़ जाएगी। और demand increase due to increase in the money supply in the market, due to government spending as well. और ये जो डिमांड पुल इन्फ्लेशन होती है, इसे हम ग्रोथ इन्फ्लेशन के नाम से भी जानते हैं, वेज इन्फ्लेशन के नाम से भी जानते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ है कि uh, लोगों के हाथ में जो है uh, उनकी स्पेंडिंग कैपेसिटी बढ़ रही है, okay, they are, they are getting good amount of money, that's why they have this spending capacity. तो इसलिए हम यहाँ पे ये wage inflation, growth inflation word use करते हैं, क्योंकि लोगों के वेज के अंदर वृद्धि होगी, लोगों को अच्छे वेजेस मिल रहे हैं, अच्छा वेतन मिल रहा है, so they will be having the money in their hands, okay, that's why they will get the purchasing power, है ना, उनको परचेजिंग पावर एक्चुअल में रियलाइज होगी और परचेजिंग पावर आपका बढ़ेगा तो they will be able to create the demand, वो डिमांड भी मार्केट में क्रिएट करेंगे। डिमांड आपकी क्रिएट होगी और प्रोडक्शन उस हिसाब से बढ़ नहीं पा रहा है चीज़ों का, तो चीज़ें महंगी हो जाएंगी।
ये हो गया फर्स्ट रीज़न, ठीक है। सेकंड यहाँ पे है, this is the cost push inflation. Cost push किस चीज़ की कॉस्ट है? जो आपको लागत मूल्य आ रहा है किसी भी चीज़ की जो कॉस्ट है, अगर वो इंक्रीज हो जाती है, वो इंक्रीज हो जाती है। देखिए प-, पहले वाले जो लेक्चर्स हैं जो अभी हमने किए थे, for example national income accounting पे जो लेक्चर्स हमने पढ़े थे, वहाँ पे एक मैगी वाला एग्जाम्पल हमने लिया था। तो मैगी वाले एग्जाम्पल में आप मान के चलिए, जैसे मैगी बारह रुपये का आपका जा रहा है एक पैकेट, है ना, तो अगर हम देखें कि मैगी को बनाने के लिए जो कॉस्ट है वो इंक्रीज हो जाती है, मान लीजिए वो दो रुपये से इंक्रीज हो जाती है, तो मैगी की प्राइस भी इंक्रीज हो जाएगी। तो इसी तरह से ये जो इन्फ्लेशन होती है ये किस वजह से इंक्रीज हो, कॉज होती है? चीज़ों की प्राइस इस कंडीशन में जो बढ़ रही है वो क्यों बढ़ रही है? क्योंकि जो इनपुट है, जो रॉ मटेरियल है, जो चीज़ें किसी भी चीज़ को प्रोड्यूस करने के लिए, है ना, अगर कोई गुड्स है तो उसे प्रोड्यूस करने के लिए आपका रिक्वायर है, तो उनकी जब प्राइस बढ़ रही है, इनपुट की जब प्राइस बढ़ रही है, रॉ मटेरियल की प्राइस बढ़ रही है, तो फाइनल प्रोडक्ट की प्राइस तो डेफिनेटली बढ़ेगी। और जब ये एक जनरल लेवल पे होता है तो हमें ये आपका इन्फ्लेशन देखने को मिलता है। आ, इसका बहुत सिंपल सा क्या एग्जाम्पल्स हो सकता है, इंक्रीज प्राइसेस ऑफ इंपोर्टेड गुड्स। ये क्रूड ऑयल जो प्राइस है ये बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। अभी आप देखेंगे पेट्रोल डीजल की प्राइसेस सौ रुपये से ऊपर जा रही हैं ऑन एन एवरेज। तो क्रूड ऑयल की जो प्राइस आपकी बढ़ रही है, पेट्रोल डीजल की प्राइस जब बढ़ती हैं तो ऑन एन एवरेज एक चीज़ देखने को मिलती है कि पूरी इकोनॉमी में इन्फ्लेशन बढ़ता है। फाइन, क्योंकि कोई भी प्रोडक्ट हो, किसी भी चीज़ को उठा के देख लीजिए, चाहे खाने की वस्तु हो, है ना, चाहे कंजम्पशन का कोई भी प्रोडक्ट हो, आ, कोई भी कंज्यूमर रिलेटेड आइटम हो गया, whatever item it is, okay, उसके अंदर क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इंक्लूड होता है। फाइन, आ, उसका जो लॉजिस्टिक का कॉस्ट है वो इंक्लूड होता है। तो अगर आपके पेट्रोल डीजल की प्राइस बढ़ रही है तो उसका जो कॉस्ट है, उसका जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो बढ़ेगा और वो सभी प्रोडक्ट के लिए बढ़ेगा। जब ये बढ़ेगा तो ओवरऑल चीज़ों की जो नेट प्राइस है वो भी इंक्रीज हो जाएगी। So increase the price of imported goods, जो क्रूड ऑयल की प्राइसेस बढ़ गई इसकी वजह से हो सकता है। High cost of capital, high cost of capital में क्या होगा, आपको किस दर पे जो है, आ, अगर कोई कंपनी है जिसे लोन चाहिए, है ना, लोन चाहिए, तो उसको किस इंटरेस्ट रेट पे लोन मिलता है। अगर उसको ईजी मतलब कम इंटरेस्ट पे, कम ब्याज दरों पे लोन मिल जाता है तो उसके लिए ईजी रहेगा। अगर उसको ज़्यादा ब्याज पे करना पड़ रहा है लोन के ऊपर तो उसका जो कॉस्ट होगा वो फाइनल प्रोडक्ट में ऐड करा जाएगा, क्योंकि कंपनी तो प्रॉफिट के बेसिस पे काम करेगी। और अगर कंपनी को ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल ज़्यादा पड़ रहा है तो उसकी जो कॉस्ट है वो फाइनल प्रोडक्ट में रियलाइज होगी, क्योंकि अल्टीमेटली कंज्यूमर ही पे कर रहा है। ठीक है, तो ये हो गया कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। इसे सप्लाई शॉक इन्फ्लेशन के नाम से भी जानते हैं कई बार, क्योंकि अगर सप्लाई आपकी शॉर्ट हो रही है।
Okay, uh, so this could also be one of the reason. Reduced supply due to increase, uh, price of the input, ये आपका हो जाएगा। Uh, नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स में भी कई बार आपने, uh, एक ये चीज़ ऑब्जर्व, uh, की होगी। ठीक है, अभी, uh, रिसेंटली जो हमने देखा था कि इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की, uh, जो है सप्लाई शॉर्ट हो रही थी, तो वो, uh, जहाँ पे आपका मान लीजिए कोई आइटम है जिसपे बीस हज़ार एम आर पी है, तो आराम से बारह हज़ार तेरह हज़ार पे मार्केट में मिल रहे थे, लेकिन वही चीज़ अब आपको क्या है, अ, सत्रह अट्ठा-, अठा-, अठारह हज़ार इवन ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड तक लोग पे कर रहे थे। तो this is the cost push inflation. Third जो इन्फ्लेशन है this is the structural inflation, है ना, ये हो गया आपका स्ट्रक्चरल इन्फ्लेशन। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर चीज़ों की जो प्राइस बढ़ती है या जो इन्फ्लेशन होती है उसका रीज़न होता है कि आपकी जो, अ, Economy है उसके अंदर कुछ स्ट्रक्चरल इनएफिशिएंसीज हैं, है ना, कुछ इनहेरेंट वीकनेसेस हैं जिनकी वजह से आपकी ये, अ, जो होती है, अ, चीज़ों की प्राइस बढ़ती है। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल इंडिया का एग्रीकल्चर, अ, का जो सप्लाई चेन है, है ना, वहाँ पे आप देखेंगे तो एग्रीकल्चर के अंदर क्या प्रॉब्लम है। एग्रीकल्चर में प्रॉब्लम ये है कि अगर किसान ने ज़्यादा प्रोडक्शन कर लिया, ठीक है, तो वो उसे मंडी तक नहीं पहुंचा पाता, या फिर कोई पेरिशेबल प्रोडक्ट है जो जल्दी ख़राब हो जाती है, जैसे फल सब्जियां हैं, तो वो ख़राब हो जाएगा। क्यों? क्योंकि कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। क्लियर? तो ये कुछ ऐसी, अ, वीकनेसेस हैं जहाँ पे आपका प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है तो भी दिक्कत है, कम हो रहा है तो भी दिक्कत है। फिर, अ, फार्म गेट से आपका मार्केट तक पहुँचाने के लिए प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर हर जगह पे अवेलेबल है नहीं है। तो ये जो वीकनेसेस हैं, इनएफिशिएंसीज हैं कंडीशन में, उसकी वजह से Economy के अंदर, उसकी वजह से जो इन्फ्लेशन या चीज़ों की प्राइस बढ़ रही है उसे हम कहते हैं स्ट्रक्चरल इन्फ्लेशन। और यहाँ पे रीजंस देखते हैं। ये तो हो गया, अ, रीज़न के बेसिस पे हमने टाइप्स देख लिए, है ना, टाइप्स ऑफ इन्फ्लेशन देख लिए रीज़न के बेसिस पे। इससे पहले हमने जो, अ, टाइप्स देखे थे वो हमने देखे थे, अ, जनरल प्राइस इंक्रीज की जो रेट है उसके बेसिस पे। अब हम ओवरऑल अगर एक बात करें कि, अ, इन्फ्लेशन के रीजंस क्या हैं, कि ये जो टॉपिक है यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है reasons of inflation, you will find कि यूपीएससी ने एक दो बार नहीं बहुत बार Prelims के अंदर यहाँ से क्वेश्चन पूछे हुए हैं। इन्फ्लेशन का जो टॉपिक है Prelims के लिए आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इन्फ्लेशन के टॉपिक से, है ना, जितनी भी टॉपिक, अ, यहाँ पे हम लेंगे इन्फ्लेशन वाले में, अ, जैसे ये रीज़न हम पढ़ रहे हैं, जैसे हमने Causes पढ़े, है ना, तो हर जगह से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जब ये चैप्टर हम कंप्लीट करेंगे so I will add some of the previous year questions जो यूपीएससी ने पूछे हुए हैं इन्फ्लेशन वाले टॉपिक से। So you will get the idea कि हाँ यूपीएससी में किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और जो चीज़ हमने पढ़ी है वहाँ से क्वेश्चन होते भी हैं या नहीं होते। तो उसके लिए हम, अ, सेशन ये जब, अ, इन्फ्लेशन वाला टॉपिक हम कंप्लीट करने वाले होंगे, I will add some questions as well. अब हम बात करें रीजंस फॉर इन्फ्लेशन, तो अभी अभी जो चीज़ें हमने पढ़ी है वहाँ से रीजंस तो हमें पता चल ही रहे हैं।
क्या पता चल रहा है, अभी हमने पढ़ा वहाँ से, increase in the demand of the goods and services, चीज़ों की डिमांड बढ़ेगी तो आपकी चीज़ों की प्राइस बढ़ेगी। Increase in the crude oil price, definitely this is one of the most important reason, क्योंकि ये इनपुट की तरह काम करता है, इसकी प्राइस बढ़ेगी तो सब चीज़ों का एक प्राइस बढ़ेगा। यहाँ पे हमने क्रूड ऑयल प्राइस क्यों लिया है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट हर चीज़ पे अप्लाई होगा, है ना, किसी भी कमोडिटी को ले लीजिए वहाँ पे अप्लाई होगा। फिर है आपका increase in the purchasing power, purchasing power of the people. लोगों की परचेजिंग पावर कब इंक्रीज होगी, जब उनके पास में मनी सप्लाई इंक्रीज हो, मनी आपका, आपका हाथ में आएगा। तो मार्केट में in general money supply increase होती है, तो, अ, इसका इम्पैक्ट हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। तो increase in the money supply, money supply increase होगी तो चीज़ों की डिमांड को इंक्रीज करेगा। Increase in the purchasing power, this is also here. ये कुछ रीजंस हैं। इसके अलावा और क्या रीज़न होंगे, बैड मानसून और एग्रीकल्चर इम्पैक्ट। ओके, सभी को पता है कि इंडिया में आज भी अगर कहा जाए, uh, that agriculture is a kind of, uh, है ना, heavily dependent on the monsoon. आज भी मानसून पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है। अगर मानसून अच्छा नहीं है तो आपके प्रोडक्शन कम हो जाता है, एग्रीकल्चर जो प्रोडक्ट्स हैं, फूड आइटम्स हैं, उनकी प्राइसेस बढ़ जाती हैं, जो ओवरऑल इन्फ्लेशन के लेवल को इम्पैक्ट करती हैं। तो ये सब चीज़ें आपकी इम्पैक्ट करेंगी। इसके अलावा क्या है, ब्लैक मार्केटिंग हो रही है चीज़ों की, less availability of goods and services, ये भी इम्पैक्ट करेगा। होर्डिंग है जिसे हम कहते हैं जमाखोरी, आपने चीज़ों की जमाखोरी कर ली है, फाइन, इसकी वजह से क्या है, सप्लाई, मार्केट में जो सप्लाई है वो कम हो गई है, मार्केट में सप्लाई कम हो गई है, तो ये भी एक रीज़न हो गया। कार्टेलाइजेशन, कार्टेलाइजेशन में क्या होता है, इसे ऐसा समझिए, कोई भी एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री है, मान लीजिए हम टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्री को लेते हैं, यहाँ पे जितने भी प्लेयर्स हैं, अ, अभी हम बात करें तो जियो इज़ देयर, एयरटेल है, वोडाफोन आइडिया है, तो ये तीनों मिलके ये डिसाइड कर लेते हैं, है ना, ये तीनों ने बिल्कुल अपनी एक वो कर लिया, आ, साथ में बैठ के डिसाइड किया कि हम जो प्राइसेस हैं ना सभी मिलके एक साथ बढ़ा देते हैं, काफ़ी तेज़ी से प्राइस को बढ़ाना स्टार्ट करते हैं, और यहाँ पे कोई भी एक दूसरे से कम्पीट नहीं करेगा। जनरली क्या होता है, जनरली हमें कंपटीशन देखने को मिलता है कि जियो ने प्राइस इंक्रीज़ कर दिया तो एयरटेल का भी इंक्रीज़ हो रहा है, या एयरटेल ने इंक्रीज़ कर दिया तो उसको कंपटीटर्स फॉलो कर रहे हैं। लेकिन कार्टेलाइजेशन में क्या होता है, जो कॉम्पिटिटर्स होते हैं वो आपस में सांठगांठ कर लेते हैं ना, और इस तरह से अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस करते हैं जिसमें कंपटीशन को अवॉइड किया जाता है और प्राइस बढ़ाई जाती है ताकि सभी का प्रॉफिट बढ़े और कंज्यूमर को नुकसान हो। तो इससे क्या होगा, अपना प्रॉफिट बढ़ाने के लिए ये क्या करेंगे, आर्टिफिशियली प्राइस को इंक्रीज करना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि कंपटीशन तो है नहीं। तो ये होता है कार्टेलाइजेशन, है ना। कार्टेलाइजेशन के एग्जाम्पल हमें देखने को मिलते हैं कई बार, सीमेंट जो इंडस्ट्री है वहाँ पे आ जाता है, ठीक है। तो ये सारे क्या हो गए, ये मेजर मेजर रीज़न हो गए कि वाकई में इन्फ्लेशन अगर हो रहा है, मुद्रास्फीति हो रही है, तो इसका रीज़न क्या है, क्यों हो रहा है, ठीक है। ये रीज़न आप ध्यान रखिए।
नेक्स्ट जो क्लास रहेगी उसमें हम बात करेंगे कि ये जो इन्फ्लेशन का पूरा इशू है इसको कंट्रोल कैसे करते हैं, क्या-क्या तरीके हैं, गवर्नमेंट अगर करती है तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है, आरबीआई के पास क्या ऑप्शंस हैं, एडमिनिस्ट्रेशन प्रशासन यहाँ पे क्या कर सकता है, फाइन। और इसके बाद हम कुछ इंडाइसेस भी लेंगे, मेजर जो इंडाइसेस हैं डब्ल्यू पी आई, सी पी आई वगैरह, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, वैसे तो ये पूरा चैप्टर ही इंपॉर्टेंट है, और फिर उसके बाद रिलेटेड कॉन्सेप्ट को हम लेंगे। For now we are wrapping up this session. Make sure that you follow me on this Telegram channel. इसके अलावा Unacademy के साथ आप जुड़ सकते हैं, अपनी पूरी UPSC की प्रिपरेशन घर बैठे आप कर सकते हैं Unacademy के साथ। सब्सक्रिप्शन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया गया है और अपनी नीड के अकॉर्डिंग आप प्लान चूज़ कर सकते हैं। फाइन। प्लान चूज़ करने के बाद put the code RBLIVE to get 10% extra discount and personalised guidance. You can opt the iconic subscription with added benefits. Iconic का ये फीस स्ट्रक्चर है, केवल ऑप्शनल के लिए जा रहे हो तो ये केवल ऑप्शनल का फीस स्ट्रक्चर यहाँ पे आपको दिया हुआ है। 24 नवंबर से नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं जिनमें आप अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। इसके अलावा ये फ्री टेस्ट सीरीज का भी आप बेनिफिट ले सकते हैं। स्टैंड आउट में आपको फ्री ऑप्शनल दिया जा रहा है, ये एक बार चेक कर लेना। ट्वेंटी फोर्थ इसका लास्ट डेट था, वेदर दिस इज एप्लीकेबल और not. Loan facility link is also there. Her Sunday आपका टेस्ट होता है मेगा कॉम्बैट, जो सुबह ग्यारह बजे होगा अट्ठाईस नवंबर को। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। You can use the code R B live to unlock this free test. तो this is all for today. Next lecture जो है आपका रहेगा संडे uh, को रहेगा। फाइन। तो don't forget to like, share and subscribe. All the best, have a great day.